बिहार उत्तरपूर भारत का 94,163 स्क्वेर किलोमीटर में फैला हुआ है या तेरहवा बड़ा राज्य है उत्तरपरदे जारकंड वेश्ट बंगाल के साथ नेशनल बॉर्डर और नेपाल के साथ इंटरनेशनल बॉर्डर सेयर करता है हलो फ्रेंज आज आपको बिहार के बारे में कुछ रोचक्तत के बारे में जानेंगे जिसे आप सायद ही जानते हों बिहार की आवादी 10 करोड 4 लाक से जादा है जिसमें 82% हिंदू, 17% मुस्लिम और 1% में अन्य धर्म के लोग आते हैं बिहार सब्द, संस्कृत सब्द विहार से लिया गया जिसका मतलब होता है निवास इसमें आमतर पर उन छेत्रों को सामिल किया गया था जिसमें बहुत विचुक रहा करते थे दुनिया के बड़े धर्मों में से एक बहुत धर्म के लिए बहुत ही माइने रखने वाला जगह है क्योंकि बिहार की राधानी पटना से 96 किलोमेटर की दूरी पर बौध गया नाम का एक जगह में महाबोधी पेड़ के नीचे गौतम बुध को ग्यान प्राप्थ हुआ था बिहार के बोध गया में महा बोधी टेमपल बहुत धर्म लोगों के लिए बहुत ही महतपुन जगह है यह उनेस्को वर्ल हेरिटेट्स साइड में भी सामिल है इसके अलावा सिखों के दस्वे गुरु गोरु गोविंद सी का जन्म भी बिहार की राधानी पटना में हुआ था और सिखों के लिए यह पवित्र जगह है भारत के इतिहास में बिहार का महतपुन रोल रहा है बिहार तीन अलग अलग रीजन से मिलकर बना हुआ है यह रीजन है मगध, मिथिला और भोजपूर इंडिया के सभी 29 राजियों में से 63% सिख्षित रेट के साथ भले ही बिहार सबसे नीचे क्यों न हो फिर भी बिहार से सबसे ज़्यादा IAS और IPS ऑफिसर बनते हैं केरल करनाटक, तमिलनाडू, अंधर परदेश और कुजरात राजिकों मिलाने के बाद भी बिहार इनसे सबसे ज़्यादा IAS ऑफिसर पैदा करता है प्राचिन इन्वर्सिटी में से एक और पूरानी इन्वर्सिटी ना लंदा इन्वर्सिटी बिहार में ही थी जो पाथवी सदी में बनाई गई थी और यहाँ पर दुनिया के सभी हिस्सों से लोग पढ़ने आते थे इस वक्त यह UNESCO World Heritage में अभी भी सामिल है लिटी चोखा बिहार का सबसे famous food माना जाता है यह कहा जाता है कि बिहार के लोग बाद बाद पर मार पिट करते हैं लेकिन बिहार ही हिंदुस्तान का पहला राज है जहां से सांती का पैगाम पुरी दुनिया में फहलाया गया और यही वो जगह है जहां पर बहुत धर्म और जैन धर्म की सुभात हुआ पिछले कुछ दिनों में बिहार की सामाजिक आर्थिक और प्रासा स्निक मामलों में काफी सुधार आई है हलो फ्रेम्स यह टॉपिक आपको कैसा लगा अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और हमारा चैनल अमेजिंग प्रसाद सब्सक्राइब कीजिए ऐसे अपडेट्स हम आपको देते रहेंगे इस टॉपिक में बस इतना ही फिर मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ तक तक ब वाइब पाइ टेकर आप्यू